4th October, कल जो लोप्रिशार था वो आभी हमारा गागनेटिक वैस्ट पेंगल का वैस्टान पार्ट में एड्रानिंग जार्खान डेरिया में है पिछले 24 गौंटा में उडिशा में नौर्थ तुरिशा का डिस्टिक्स में most of the places में और साउत डिशा में मेनी प्रेसस में हलका से मध्धाम बारिश हुआ है हेवी तो भेरी हेवी रेनफॉल एक दो जागा करके हुआ कुछ टिस्टिक्स में बालाशोर केंद्रपरा, महिर्भान, जाश्री गदा, संबलपूर, काटो, पूरी टिस्टिक्स में और हाइस रेनफॉल था बालाशोर टिस्टिस का जालेश सर में 147.0 मिलिमीटर भूबनेश सर सीते में बारिश था 5.6 मिलिमीटर हमारा स्टेट आवरेज रेनफॉल था 13.2 मिलिमीटर, शाहवी कोता है 5.5 मिलिमीटर और अक्टबर महिना में 1 अक्टबर से आज 4 अक्टबर तक कमरा बारिश हुआ है रेशा में 66.9 मिलिमीटर, शाहवी कोता है 21.4 मिलिमीटर तो शाहवी से जादा बारिश था 14 गिनों में हुआ है अभी फोरकास जो है नेक्स 24 ओर्स में नर्थ कोप आलोरुषय का सभी डिस्टिक्स और के उंजFL मुयरभांज, शुन्दरग़ में बाकी डिस्टिक्स में मेनी डिस्टिक्स में हलका से मुधर्ण बारिष का पोसिबिडिटी है बाद बारिष लाइट कम होने का चैंसे रहे हैं मिनी प्रेसिस में कोस्टाल विश्यका डिस्टिक्स के अंजर मेर्वेंच में बारिश का पॉसिबिलिटी है और बाकी डिस्टिक्स में कि वलकुस कुस थाना पर हलका से मुद्धाम बारिश होगा। पिर छे तरिक में और भी बारिश कम होने का चांसे से किवल कुश-कुश तानपरी बारिश रहेगा, ड्याजवाली फिर और भी बारिश कम होने का चांसे से 7-8 में, भुबनेशर सीटी में आज जेनरली क्लावड स्काई, अप्टा नून बाई इविनिंग का तरफ बारिश क पॉस्कुश एरिया में है, नाइट में भी उसकुश एरिया में बारिश हो सकता है.